Hello everyone, welcome back to our channel. Friends, मुझे आज आपसे तीन चीज़ें बोलनी है। पहला तो ये कि आज मेरी रिकॉर्डिंग में कुछ नॉइज़ आपको शायद फील हो सकता है, तो प्लीज़ उसे इग्नोर कीजिएगा, ज़्यादा नहीं है पर थोड़ा सा है। दूसरा ये कि जिस किसी को भी ये एफएफ पसंद नहीं आ रहा या ये एफएफ जिसके भी इंटरेस्ट का नहीं है, आप प्लीज़ ये एफएफ स्किप कर सकते हैं और दूसरे एफएफ के स्टार्ट होने का इंतज़ार कर सकते हैं, जो बात मैं हमेशा बोलती हूँ आप लोगों से। ओके, और बात रही तीसरी बात की, तो मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझे एक एडवाइस किया है कि मुझे अपने एफएफ के स्टार्ट मतलब वीडियो नरेशन के स्टार्टिंग में ही आ, हमेशा ऑथर का नाम लेना चाहिए, क्योंकि कई बार मैं कुछ नए ऑथर के एफएफ भी शेयर करती हूँ तो मैं सिर्फ स्टार्टिंग में ही नाम लेती हूँ, बाकी पता ही नहीं चल पाता किसी को कि मैं किस ऑथर का एफएफ आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ। इसलिए आज से मैं हमेशा जब भी अपना कोई भी नरेशन का वीडियो अपलोड करूँगी तो उसमें जिस भी ऑथर का मैं आप लोगों के साथ एफएफ शेयर कर रही होंगी उनका नाम आप लोगों के साथ शेयर कर दिया करूँगी। ओके, और एक रिक्वेस्ट उन सभी से जो चैनल पर नए आ रहे हैं कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो अब आप सबका और ज़्यादा वक्त न लेते हुए हमारे ऑथर कृष्णा देवान मलिक का लिखा ये FF love conspiracy with mafia king's heart का नेक्स्ट पार्ट हम शुरू करते हैं। लास्ट पार्ट में हमने देखा था कि फाइनली वूशन को रियलाइज़ होने लगता है कि उसे Wangji से प्यार होने लगा है। और ऐसा होता भी क्यों नहीं, जो प्यार जो अपनापन वूशियन और Weiying ने बचपन में ही खो दिया था, वो प्यार, वो कंसर्न, वो केयर वूशियन को Wangji से मिलने लगा था। साथ ही वो ये भी देख पा रहा था कि Wangji उतना खड़ूस और हार्टलेस नहीं था जितना लोग उसे समझते थे। Wangji प्यार करना जानता था, बस दिखा ठीक से नहीं पाता था। लेकिन अभी भी वूशियन Wangji की अपने लिए सही फीलिंग्स को लेकर बहुत कंफ्यूज्ड था। जहाँ पर वूशियन अपनी ट्रू फीलिंग्स Wangji से छुपाने की पूरी कोशिश करता था, लेकिन छुपाना वूशियन के लिए भी बहुत मुश्किल होता था। वहीं अब वूशियन बिना किसी शिकायत के Wangji की पनिशमेंट को पूरा करने लगा था, जो देखकर Wangji के दिल में पेन होता था और वो समझ नहीं पा रहा था कि आखिर वूशियन का बिहेवियर चेंज क्यों हो रहा है। इसलिए एक दिन ब्रेकफास्ट टेबल पर Wangji वूशन से कह देता है कि अब वूशन को कोई काम करने की ज़रूरत नहीं है, वो सब सच बताकर वापस अपने घर जा सकता है। जिस बात पर वूशन सिर्फ Wangji को एक टक देखता रहता है। बात कहते हुए Wangji को भी बहुत तकलीफ हो रही थी, क्योंकि वो नहीं चाहता था कि वूशन उससे दूर जाए। अभी वूशन अचानक Wangji के पास आकर उसकी तरफ हल्का सा झुककर Wangji की आंखों में देखकर बोलता है कि अगर वूशन ने सच नहीं बताया तो Wangji क्या करेगा। इस रिएक्शन पर एक पल के लिए Wangji हैरान रह जाता है। तो देखकर वूशन हल्की सी स्माइल के साथ आगे कहता है कि वो किसी कीमत पर कुछ नहीं बताएगा और यहीं रहेगा।
जो बात कहकर एक मिनट का पॉज लेकर वुशियन वांगजी की आंखों में देखते हुए आगे कहता है कि वांगजी तो नंबर वन माफिया है, तो क्या वो वुशियन से सच पता नहीं कर सकता है? हाँ, ये सब कहते हुए वुशियन बस वांगजी को प्रोवोक करना चाहता था ताकि वांगजी वुशियन के चैलेंज की वजह से वुशियन को अपने पास ही अरेस्ट करके रखे, क्योंकि अब वुशियन भी खुद वांगजी से दूर नहीं जाना चाहता था। लेकिन शायद घर का काम करते करते वुशियन का माफिया दिमाग भी गोबर हो चुका था, जिसको अंदाजा भी नहीं था कि उसकी बातें वांगजी के अल्फा साइड को एक्टिवेट कर रही थी। तभी वुशन की स्माइल को देखकर वांगजी फौरन वुशन को अपनी तरफ खींचकर अपनी गोद में बिठाकर बिना टाइम वेस्ट किए अपने लिप्स वुशन के लिप्स से अटैच कर देता है, जिस सडन एक्शन से वुशन की आईज वाइड हो जाती है। पर अगले ही पल वांगजी के सॉफ्ट लिप्स को अपने लिप्स के साथ खेलता पाकर वुशन इमोशनल फील करके अपनी आईज क्लोज कर लेता है, जो रिएक्शन वुशन का पाकर वांगजी के फेस पर भी किस करते हुए एक छोटी सी स्माइल आ जाती है और वांगजी डोमिनेंट होकर अपना किस डीप कर देता है, जिस किस का इस बार वुशन भी रिस्पॉन्स करता है। अभी एक लॉन्ग सेटिस्फैक्ट्री किस के बाद वांगजी अपना किस ब्रेक करके वुशन की सिल्वर आइस में देखकर पूछता है कि वुशन को वांगजी की ये न्यू पनिशमेंट कैसी लगी। जो सवाल पूछकर वांगजी आगे कहता है कि शायद वुशन ने वांगजी को कम समझ लिया है, तो अब से वांगजी अपना खुद का तरीका इस्तेमाल करेगा वुशन से सच जानने के लिए। जो बात कहकर वांगजी एक सॉफ्ट सी स्माइल करता है, जो देखकर वुशन के टमी में कई सारी बटरफ्लाईज उड़ने लगती है और वो फौरन वांगजी की गोद से उठकर बिना कुछ कहे वहां से चला जाता है और वांगजी भी वुशन को जाता देखकर स्माइल करता है, क्योंकि वांगजी को भी वुशन की फीलिंग्स अपने लिए आज कंफर्म हो गई थी। जिसके बाद वांगजी अपने काम के लिए चला जाता है। वहीं दूसरी तरफ वुशन सीधे अपने रूम में आकर अपने दिल पर हाथ रखकर स्माइल करता है, क्योंकि आज वुशन का फर्स्ट किस वांगजी ने चुरा लिया था। वहीं वुशन भी अपनी फीलिंग्स को लेकर भी कंफर्म हो गया था कि उसे वांगजी से प्यार हो चुका है। जहां वुशन थोड़ा हैरान भी था कि वुशन कौन है, क्या करता है, किसका बेटा है, ये सारी सच्चाई जानने के बाद भी वांगजी वुशन से प्यार करता है। जिन सब की वजह से वांगजी की अच्छाई देखते हुए अब वुशन भी खुद को वांगजी के करीब जाने से रोक नहीं पा रहा था। वुशियन वांगजी पर ट्रस्ट करने लगा था और इसीलिए वुशन फैसला कर लेता है कि उसकी लाइफ का जो एक सच वांगजी नहीं जानता विंग के बारे में, वो भी वुशन वांगजी को वक्त आने पर बता देगा।
जिसके बाद हर एक बीतते दिन के साथ आपस में नोक झोंक करते हुए वांगजी और वुशन एक दूसरे के और करीब आते जा रहे थे। वहीं दूसरी तरफ ऑर्फनेज में विंग अपने कमरे में बैठा बस अपने भाई वुशन को याद कर रहा था कि तभी फादर सोंगलांग विंग के पास आकर पूछते हैं कि विंग उदास क्यों लग रहा है। जहां फादर की वॉइस सुनकर विंग स्माइल करके कहता है कि वो बस अपने वुशन गग्गा को मिस कर रहा है, बहुत दिन हो गए हैं वो आई नहीं है। जिस पर फादर सोंगलांग विंग को प्यार से सर पर हाथ फेरते हुए कहते हैं कि वुशन को टाइम नहीं मिला होगा, वरना वो विंग से मिले बिना नहीं रह सकता है। जिस पर विंग कहता है कि वो ये बात जानता है, पर वो क्या करे, विंग ने तो जब से होश संभाला है इस दुनिया को अपने गग्गा की आंखों से ही देखा है। विंग आज तक जो भी लाइफ जीता आया है वो उसके गग्गा की वजह से ही आया है, इसलिए विंग अपने वूशन गग्गा के बिना बिल्कुल अकेला है। जो बात सुनकर फादर सोंगलांग की आंखें नम हो जाती है और वो प्यार से आगे कहते हैं कि वो विंग की फीलिंग्स समझते हैं और जब वक्त आएगा तो विंग को भी कोई बहुत प्यार करने वाला उसका अल्फा मिलेगा, तब विंग की लाइफ में बहुत सारी हैप्पीनेस आएगी। विंग तब अपने अल्फा की आंखों से दुनिया देखेगा, जो विंग के लिए एक नई दुनिया होगी। तब विंग कभी भी खुद को अकेला फील नहीं करेगा। जो फादर की बात सुनकर विंग स्माइल करता है और आगे कहता है कि विंग जानता है कि फादर विंग को अच्छा फील करवाने के लिए ये सब बोल रहे हैं, पर विंग अपनी सच्चाई जानता है और वो ये कि किसी भी अल्फा को विंग जैसा ब्लाइंड ओमेगा नहीं चाहिए होगा, इसलिए विंग इसकी उम्मीद भी नहीं करता है। विंग तो बस हमेशा अपने गग्गा के साथ रहना चाहता है। विंग इतने सालों में अपना ख्याल खुद रखना सीख गया है, तो बस अब विंग अपने गग्गा के साथ ही रहना चाहता है, क्योंकि उसके वुशन गग्गा ही विंग की पूरी दुनिया है। जो विंग की बात सुनकर फादर सोंगलांग खामोश हो जाते हैं, क्योंकि वो विंग का पेन फील कर पा रहे थे, पर वो कुछ कह नहीं सकते थे, इसलिए फादर थोड़ी देर विंग से बात करके वहां से चले जाते हैं। वहीं दूसरी तरफ जब वांगजी फार्म हाउस में शाम को वापस आता है तो उसे वूशन कहीं नहीं मिलता, क्योंकि रोज ही वांगजी के आते ही वूशन उसके आगे फुदकता रहता था, पर आज वूशन कहीं दिख नहीं रहा था। तभी वूशन की फिक्र करते हुए वांगजी वूशन के रूम की तरफ जाता है तो डोर ओपन करते ही एक स्ट्रॉन्ग जैस्मीन और लेवेंडर की मिक्स्ड फेरामोन्स वांगजी को हिट करती है, जिन फेरामोन्स की वजह से वांगजी समझ जाता है कि वूशन या तो हीट में है या फिर वो अपनी हीट में आने वाला है। जो बात सोचकर वांगजी फौरन वूशन के करीब जाकर उसके बेड के पास बैठकर प्यार से पूछता है कि क्या वूशन ठीक है, क्या उसने अपने सप्लीमेंट्स नहीं लिए हैं?
जिस पर वुशियन बड़ी मुश्किल से कह पाता है कि वो यहाँ अपने सप्लीमेंट्स लेकर नहीं आया था। और क्या वांगजी भूल गया है कि वो किस तरह वुशियन को यहाँ लेकर आया था? तो वुशियन ने अपने किडनैप होने की प्लानिंग्स पहले से ही नहीं की हुई थी, जो वो अपने सप्लीमेंट्स अपने साथ रखता। जो वुशियन का जवाब सुनकर वांगजी समझ नहीं पा रहा था कि वो वुशियन की बात पर हंसे कि रोए, क्योंकि वांगजी समझ पा रहा था कि वुशियन अपनी तकलीफ में भी वांगजी को ठीक फील करवाना चाह रहा था। जहां अपने क्यूट ओमेगा के इस एक्ट पर वांगजी को बहुत प्यार आ रहा था और वुशियन के फेरामोन से वांगजी के लिए भी खुद पर कंट्रोल रखना मुश्किल हो रहा था। तभी वांगजी फौरन वुशन को कहता है कि वो जाकर वुशन के लिए सप्लीमेंट्स लेकर आता है। जो बात कहकर वांगजी जैसे ही वुशन के पास से उठकर जाने लगता है, वुशन वांगजी का हाथ पकड़कर अपनी सिल्वर आईज से वांगजी को देखकर पूछता है कि क्या वांगजी सच में वुशन से प्यार करता है? जिस सवाल पर वांगजी इमोशनल होकर कहता है कि उसने वुशन के अलावा ना ही किसी से प्यार किया है और ना ही वो अपने वुशन के अलावा किसी से कभी प्यार कर पाएगा। जो वांगजी का रिस्पॉन्स पाकर वुशन के फेस पर एक हल्की सी स्माइल आ जाती है और वो वांगजी को अपनी तरफ खींच कर कहता है कि तो फिर वुशियन को इस तरह यहाँ लाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी अब वांगजी को लेनी होगी, क्योंकि वुशन को अब उसका अल्फा चाहिए। जो बात सुनकर वांगजी की अल्फा गोल्डन आईज चमकने लगती है और वो वुशन के फोरहेड पर किस करके कहता है कि अब से वुशन सिर्फ वांगजी का ओमेगा है, सिर्फ वांगजी का। जो बात कहते ही वांगजी अपने सैंडलवुड फेरामोन्स रिलीज करने लगता है, जिसमें माइल्ड सी वनीला की स्वीटनेस थी। जिन फेरामोन्स की वजह से वुशन की हीट ट्रिगर्ड हो जाती है और वो खुद इनिशिएटिव लेकर वांगजी को किस करने लगता है, जिस पर वांगजी भी अपना किस डीप करते हुए खुद को अनड्रेस करने लगता है, क्योंकि अब वांगजी का खुद पर कंट्रोल रख पाना भी मुश्किल हो रहा था। जहां एक पल के लिए अपना किस ब्रेक करके वांगजी खुद को कम्प्लीटली अनड्रेस करके वुशियन का हाथ अपने चेस्ट पर रखकर अपने दिल की धड़कनें वुशियन को फील करवाता है। जहां वांगजी की दिल की धड़कनें अपने लिए फील करके वुशियन अपनी लस्टफुल आईज से वांगजी को बस देखता रहता है। तभी अगले ही पल वांगजी फिर से वुशन के लिप्स को कैप्चर करके वुशन की अपर बॉडी को अनड्रेस करने लगता है, जिसके बाद वांगजी वुशन के अपर बॉडी के हर एक पार्ट को लिक, सक और बाइट करने लगता है। जिन सबसे मिलने वाले प्लेजर की वजह से वुशन मोन करने लगता है, जो मॉर्निंग साउंड वांगजी के कानों में म्यूजिक से फील करवा रही थी।
जहां वूशन के स्ट्रॉन्ग फेरोमोन्स की वजह से वांगजी की रट भी ट्रिगर्ड हो जाती है और उसकी अल्फा गोल्डन आईज शाइन करने लगती है, जहां वांगजी के स्ट्रॉन्ग फेरोमोन्स से वूशन भी समझ जाता है कि वांगजी अपने रट में है और जो फील करके वूशन अपना ही सलाइवा स्वॉलो करता है, क्योंकि वो जानता था कि अब ये सब जल्दी रुकने वाला नहीं था। तभी वांगजी वूशन को कम्प्लीटली नेकेड करके वूशन की मिल्की वाइट बॉडी की ब्यूटी को एडमायर करने लगता है, जो वांगजी की नजरें खुद पर पाकर वूशन के ईयर्स पिंक हो जाते हैं। लेकिन अपने हीट के चलते वो बस अपने अल्फा को फील करना चाहता था। तभी अगले ही पल वांगजी बिना वक्त गंवाए दोनों की बॉडीज को एक कर देता है, जिस सडन एक्शन से वूशन की आंखों में आंसू आ जाते हैं। पर ये एक्सपीरियंस दोनों के लिए ही बहुत अलग और नया था और दोनों ही एक दूसरे के लिए क्रेजी होते जा रहे थे। जिसके बाद वांगजी अगले चार दिनों तक वूशन के साथ कई बार मल्टीपल सेशंस अपने पूरे करता है और इस बीच दोनों में तीन बार नॉटिंग भी हो जाती है, लेकिन दोनों एक दूसरे को मार्क नहीं करते। जिसके बाद जब दोनों ही चार दिन बाद थोड़ा नॉर्मल होते हैं तो वांगजी अपने बाहों में सो रहे वूशन की ब्यूटी को एडमायर करते हुए स्माइल करता है। तभी वूशन भी नींद से उठकर वांगजी को देखकर क्यूट सी बनी स्माइल देता है, जो देखकर वांगजी वूशन के फोरहेड पर किस करके गुड मॉर्निंग बोलता है, जो सुनकर वूशन भी वांगजी को गुड मॉर्निंग अल्फा कहता है और वांगजी के साथ कडलिंग करते हुए कुछ सोचने लगता है। फिर वूशन वांगजी की फेस की तरफ देखकर बोलता है कि वो वांगजी को कुछ बताना चाहता है, जिस पर वांगजी वूशन की तरफ देखकर कहता है कि वो तो ऑलरेडी वूशन के बारे में सब जानता है, जिस पर वूशन कहता है कि नहीं, एक बात है जो वांगजी नहीं जानता है और वो ये कि वूशन का एक छोटा भाई है जो अभी ऑर्फनेज में है, जिसका नाम विंग है। जो बात सुनकर वांगजी हैरान रह जाता है। जिसके बाद वूशन अपनी फैमिली और विंग के बारे में सब कुछ वांगजी को बता देता है, जो बात सुनकर वांगजी को गुस्सा आता है और पूछता है कि क्या वूशन नहीं जानता है कि ये सब किसने उसकी फैमिली के साथ किया था, जिस पर वूशन ना कहता है और बताता है कि उसे सिर्फ इतना पता है कि उनके साथ बुरा उनके अंकल फेंग मियान ने किया है और अब वूशन बस उनसे बदला लेना चाहता है। जो बात सुनकर वांगजी कहता है कि वो इन सब में वूशन की हेल्प करेगा और वो अब विंग से भी मिलने जाना चाहता है, जहां विंग से मिलने जाने की बात सुनकर वूशन खुश हो जाता है और विंग के पास वांगजी को लेकर जाने की खुशी में बिना सोचे समझे ही बेड से उठ जाता है, जहां फिर से वांगजी की आंखों के सामने वूशन की नेकेड बॉडी रिवील्ड होने लगती है, जहां वूशन को अपने गलती को समझने का टाइम भी नहीं मिलता, उससे पहले ही वांगजी फौरन वूशन को पिक करके वापस बेड पर ले आता है और फिर से वूशन को स्वीट टॉर्चर देने लगता है।
फिर आफ्टरनून में दोनों रेडी होकर फादर सोंगलांग के ऑर्फनेज जाते हैं, जहां वूशन वांगजी को लेकर पहले फादर के ऑफिस में जाता है, जहां फादर सोंगलांग भी वूशन को वहां देखकर खुश होते हैं और वांगजी से मिलकर भी उन्हें अच्छा लगता है। जिसके बाद दोनों विंग से मिलने उसके रूम में जाते हैं तो पाते हैं कि विंग चेयर पर चढ़कर ऊपर के एक शेल्फ से कुछ उतारने की कोशिश कर रहा था। इसकी बैक वूशन और वांगजी की तरफ थी। तभी अपने ना देख पाने की वजह से विंग का हाथ एक शार्प ऑब्जेक्ट पर लग जाता है और वो दर्द में चेयर से डिसबैलेंस होकर गिरने लगता है, जिसे वक्त रहते वांगजी अपनी बाहों में संभाल लेता है और विंग घबराकर वांगजी की चेस्ट में अपना फेस छुपा लेता है। जहां विंग को वांगजी की सैंडलवुड फेरोमोन से पता चल जाता है कि ये कोई अल्फा है और साथ में ही एक अजनबी भी, जिसकी वजह से विंग घबराकर अपना फेस ऊपर की तरफ उठाता है, जिसका फेस देखकर वांगजी शॉक्ड रह जाता है क्योंकि विंग बिल्कुल वूशन जैसा दिख रहा था। जहां विंग की लोटस में मिक्स्ड रोज फ्रेग्रेंस में टेंशन को फील करके वांगजी को पता चल जाता है कि विंग घबरा रहा है, जो फील करके वांगजी फौरन विंग को नीचे उतार देता है और वूशन भागकर विंग को अपने गले लगा लेता है। हक पाकर विंग फौरन रिलैक्स हो जाता है क्योंकि वो अपने गग्गा को पहचान लेता है। तभी विंग से अपना हक ब्रेक करके विंग के फेस पर क्वेश्चनिंग लुक को देखकर वूशन विंग को लेकर बेड पर बैठता है और वांगजी को उनके पास चेयर पर बैठने का इशारा करते हुए विंग से कहता है कि ये वांगजी है वूशन का अल्फा, जो इतनी सी बात सुनते ही विंग सब समझ जाता है और एक क्यूट सी स्माइल उसके फेस पर आ जाती है, जिसके बाद विंग वांगजी की तरफ मुड़कर उसे ग्रीट करता है। तो वांगजी भी विंग का हाथ पकड़कर कहता है कि अब से विंग के पास सिर्फ उसका गग्गा ही नहीं वांगजी भी है और वो दोनों ही जल्दी सब कुछ सेटल करके विंग को अपने साथ ले जाएंगे। जो बात सुनकर विंग बहुत खुश होता है। जहां विंग की खुशी के दो रीजंस थे, एक पहला कि उसके गग्गा को अब उसका अल्फा मिल गया था और दूसरा कि अब विंग जल्दी ही सब ठीक होने के बाद अपने वूशन गगा के साथ रहने जा सकता था। तो फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो एक्सप्लेनेशन मैं यहीं रोकती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सबको आज का ये वीडियो एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा। I know friends कि आज की वीडियो और भी ज़्यादा छोटी थी, पर क्या करूँ, बस इतनी ही बन पाई। मुझे जब भी कभी भी मौका लगेगा ना तो मैं आप लोगों के साथ एक लॉन्ग वीडियो ज़रूर शेयर करूँगी। तब तक के लिए प्लीज़ आप मैनेज कर लीजिए और हाँ, अपने कमेंट्स में ऐसा शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। साथ ही जो कोई भी चैनल पर नए आ रहे हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को हिट करना मत भूलिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मैं कल लौटूंगी एक नेक्स्ट वीडियो अपलोड के साथ।
तो तब तक के लिए बाय।